गैस C++ की काफी बात करी हम लोगों ने इस ब्लिस में आज बताऊंगा मै कहीं फ़लों बना कर और कैसे बनाया यह बता कर कि फाइल इक प्रॉग्राम कैसे बनाएं जो कि रिड कर सके तो फाइल आयो लिखता हूं सबसे पहले और एक प्रोग्राम हम लिखेंगे reading and writing to a file ठीक है तो यहाँ पर C++ में हम लोग एक program लिखेंगे जो कि file को read करेगा और file को write भी करेगा थोड़ा सा quick revision, quick revision जल्दी से कराना चाहूँगा और quick revision यह है कि हमारे पास 3 useful classes होती है यहाँ पर लिख देता हूँ star लगा कर 3 useful classes हमारे पास C++ में 3 useful classes होती है पहली useful class कौन सी होती है हमारे पास f stream base तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ f stream base class और दूसरी होती है हमारे पास if stream और एक और होती है हमारे पास off stream ठीक है अब यह जो if stream होती है यह derived होती है यह जो f stream base है इससे यहां पर लिख देता हूँ, ठीक है, derived from, मैं one लिख देता हूँ, यार इतना बड़ा कहां लिखंगा, f-stream base, और यह भी मेरा derived from, यहां पर मैं one लिख देता हूँ, तो यह भी f-stream base से derived है, यह भी f-stream base से divide है, ठीक है, इस तरह से आप लोग जो है, in classes को use कर सकते हो, और यह classes आत ही कहां से, यह तीनों की तीनों classes मैं आप लोग को बताना चाहूँगा, कि आती है हमारी एक header file से, जिसका नाम होता है, f-stream, ठीक है, तो आप hash, include, f-stream करके, इसको include कर सकते हो, और इसके अंदर यह सारी classes होती है, ठीक है, पिछले वीडियो में हम लोगों ने यह देखा था, कि हम cout की तरह ही एक file के अंदर, हम in fact file से ले सकते है data, c in से जैसे हम लोग keyword से data लेते हैं, हम cout की साहता से, जिस तरह से, जो हमारा monitor है, उस पर data display कराते है, from program to our display device, हम कुछ इस तरह से write operation कर सकते हैं file में, तो मैं एक और start लगाऊंगा, सबसे पहले read operation करता है, कि file को सबसे पहले read करेंगे, कुछ भी आप कर सकते हो पहले, मैं आप लिख देता हूँ read operation, read operation करने के लिए आप लोग क्या करोगे, कि आप लोग यहाँ पर if stream का एक object बनाऊगे, आप लिखोगे if stream, और यहाँ पर मैं इसका नाम in रख रहा हूँ, लेकिन कुछ भी नाम अप ले सकते ह फाइल का नाम मान लो this.txt है, this.txt फाइल का नाम है और this.txt लिखने के बाद यहाँ पर मैं एक सामे कॉलन लगा दूँगा और अब मैं अगर चाहता हूँ कि मैं एक string के अंदर, एक string के अंदर मैं इसकी data को लेकर आँँ, तो मैं क्या करूँगा, मैं आपर सबसे पहले त इस तरह से मैं कहा दूँगा in st, यह बिल्कुल c in की तरह काम करता है, ठीक है, just like c in लिख देता हूँ, just like c in, c in तो यार हमने यूज किया यह है, और एक और हमारा write operation होता है, ठीक है, उसी तरह हमारा जो यह वहला write operation है, यह हमको facilitate करता है, एक file में write करने के लिए, off stream का एक object बनाऊंगा, यहाँ पर लिख देता हूँ, off stream, नाम कुछ भी रख सकते हैं, out इसलिए रख रहा हूँ, ताकि आपको पता चलेगी, c out की तरह ही है, इसलिए out रख रहा हूँ, आप अपना नाम भी डाल सकते हैं यहाँ पर ठीक है, और यहाँ पर file का नाम लिख देते हैं, file ठीक है, तो मैंने यहाँ पर क्या किया, सबसे पहले मैंने एक जो हमारा यह, off stream का object बनाया, out, मैं इस file में write करना चाता था, लेकिन क्या write करना चाता था, मैं st write करना चाता था, तो मैं आपर एक चीज और लिख देता हूँ, string st is equal to, कुछ ऐसे मैं लिख देता हूँ, यहाँ मैंने इसको तरहाँ नीचे shift कर दिया, off stream out लिखा, और यहाँ पर मैं भी क्या करूँगा, string बना लोगा, मैं actually string बनाना चाता था, तो मैं आपर लिख दूँगा कुछ इस तरह से, string st is equal to, मानलो मैंने harry लिख दिया, ठीक है, string st is equal to harry मैंने आपर लिख दिया, और मैंने फि to a file, this.txt, जो हमारी this.txt file है, इस पर write कर देगा, लेकिन जब तक हम लोग प्रोग्राम नहीं बनाएंगे, तब तक हमें मज़ा नहीं आएगा, मैं चाता हूँ कि आप लोग इसका screenshot ले लो, क्योंकि जो information मैंने लिखी है, काफी useful है, वैसे मैंने site पे भी डाली हुई है, information आप भापे भी जाके देख सकते हो, source code जो मैं लिखता हूँ, और जो information मैं आप भी दे रहा हूँ, इस अब typed form में आपको मिल जाएगी site पे, but again, in case, अगर आप लोग चाहते हो, कि आप लोग इस content का screenshot लेना चाहते हो, यहाँ पर इस particular frame का तो ले सकते हो, ठीके, अब हम चले constructor है उसकी साहता से, और out के constructor की साहता से, off stream object की constructor की साहता से, ठीक है, तो चलो यहाँ पर हम लोग अब VS code के अंदर चलते हैं, so guys, यहाँ पर जल्दी से एक file बनाएंगे, जिसका नाम मैं रखूँगा, tut61.cpp और cpp की boilerplate मैं आप जल्दी से लगा दूँगा, यहाँ पर आप same directory में रखी हुई है, ठीक है, यहाँ पर मैं क्या करूँगा, include कर लूँगा, f stream को भी, ठीक है, ऐसा मैं नहीं क्यों किया, क्योंकि मैं use करना चाहता हूँ, अपने off stream और if stream को, सबसे पहले आप लोगों को मैं आपर बताता हूँ कि किस तरह से आप लोग एक file में write कर सकते ह ठीक है, तो मैं आपर off stream का एक object बनाऊंगा, और इस बार उसका नम out नहीं दूँगा, उसका नाम मैं दूँगा, hout दूगा, h for Harry, ठीक है, कुछ भी दे सकते हो, मैं आपर बस यह बोल रहा हूँ कि कुछ और नाम भी दिया जा सकता है, sample60.txt, और जब हम ऐसा करते हैं तो ह हम क्या करते हैं, हम अपनी file को connect कर रहे हैं, किस से, इस stream से, hout stream से, तो यह output stream हमने बना ली, कुछ ऐसा समझ लो कि यह pipe डाल दिया, हमने क्या कर दिया, pipe डाल दिया, इस file से, इस program में pipe डाल दिया, अब data flow हो सकता है, किस direction में flow होगा data, आप अगर output file बना रहे हो, तो from, from this program to the file, इस तरह से data generate होगा, ठीक है, अब अगर मान लो, मैं आप से कहूं, string name, और कहूं, c in name, तो आपका जो नाम है, वो आ जाएगा, जो भी आप enter करोगे, और मैं काम और कर देता हूं, c out लगा के, आप से यह कह देता हूं, enter your name, ठीक है, enter your name आपने कर दिया है, आपर, string name बना के नाम, keyboard से वो आ जाएगा, ठीक है, अब मैं क्या करूंगा, उस नाम को, मैं h out कर दूँगा, और h out क्या है मेरी, h out मेरी, यहां पर output stream है, मैं सीधा file में लेकर जा रहा हूं, इस data को, मैं कहूंगा, कि मैं इस name को लेकर जाना चाहता हूं, इस file में write करना चाहता हूं, चलो इस program को देखते हैं, चलता है या नहीं चलता है, देखो, यहां पर मैंने इस program को run किया, enter your name, harry bro लिख रहा हूं, ठीक है, और sample 60 में, harry bro इसने write कर दिया, ठीक है, तो यहां पर अगर मैं कुछ इस तरह से out करने से पहले, एक और, मानलो, string इस मैं add कर दूँ, कुछ ऐसे, my name is harry bro, तो यह देखो, यह मैंने आपर, मानलो, my name is, मैं harshita लिखता हूं, ठीक है, my name is harshita, देखो, यहां पर आगया, ठीक है, तो इस तरह से आप लोग बड़े अराम से, एक file में write कर सकते हो, data का flow देख रहे हो, कैसे जा रहा है, program to, यह जो file है, जो आपने open करी हो जा रहा है तो मैं यहां पर थोड़े से comments लिख देता हूं, ठीक है, मैं यहां पर लिख देता हूं, connecting our file with hout stream, ठीक है, हमने अपनी file को hout से connect किया, connecting our file with hout stream, अब हम यहां पर क्या कर रहे है, creating a name variable entered by the user, creating a name string, and filling the variable and filling it with the string entered by the user, ठीक है, तो अच्छे comments लिखता हूं, यह प्रोग्म आप देखो बात में, तो थोड़ा मज़ा है आप लोगो को देखने में, तो यह मैंने यह इन दी लाइन में यही किया है, in fact, इसको थोड़ा उपर ही कर देता हूं, तो यहां पर मैंने ऐसे कर दिया, यहां पर मैंने क्या किया है, यह मैंने क्या किया भी यहां पर, writing a string to the, to the file, ठीक है, अमाल लो मैंने यह काम कर दिया, ठीक है, इस file के साथ यह काम हो चुका है, मैं क्या करूँगा, इसको close कर दूँगा, close करने से क्या होगा, कि मैंने free कर दिया इसको, मैंने का यार, अब मै इसके साथ काम नहीं कर रहा हूँ, तो ये stream बंद हो गए, कुछ ऐसा समझ दो जो pipe मैंने डाला था, sample 60 से इस file में, इस program में, sample 60 file से इस program में, जो मैंने pipe डाला था एक link बनाया था, जैसे मानलो एक gas का pipe डाल दिया था, कि मैं gas supply कर सकूँ, और जैसे कि होता है, LPG supply होती है कई जगा पर, ठीक है, उस तरह से मैं यहाँ पर ऐसे, डाल देता हूँ pipe, ठीक है, अब यहाँ पर क्या होगा, कि एक बार मैंने ये hout.close कर दिया, तो मैंने अपने program से कह दिया, कि भाई, अब इस file से मैं कुछ transport नहीं करूँगा, इस LPG pipe से अब मैं LPG नहीं transport करूँगा, इस pipe को हटा तो, यह pipe हटा देगा, अभी जो link बना हुआ था न, इस file का और इस program के बीच में, वो link मैंने एक तरह से card दिया है, ठीक है अब मान लो, मैं read करना जाता हूँगा, इस file में है क्या, ठीक है तो, यहाँ पर read करने के लिए मैं if stream बनाऊँगा, इस बार comment नहीं लिखूँगा, और मैं आपर simply क्या करूँगा, same file कोई sample60.txt इस तरह से करूँगा, और यहाँ पर मैं string content, मतलब content of the file is equal to यही काम करूँगा, ऐसे नहीं, string content लिखता हूँ पहले, content नाम की string मैंने बना ली, अब मैं क्या करूँगा मैं आपर लिखूँगा, h in और h in मैं आपर कुछ इस तरह से लिख दूँगा content, इसका मतलब यह हुआ कि इस file का, जो भी content है वो इस content में ला दो, और मैं आपर लिख दूँगा the content of this file is, और मैं आपर लिख दूँगा content, ठीक है in fact, एक back solution लगा दूँगा एक colon लगा दूँगा, थोड़ा अच्छा रहेगा, पता चलेगा कि क्या content है, क्या यहाँ पर मेरी string से print हो गया रहा एक काम करता हूँ जो उपर बनाया है program इसको इस तरह से comment out कर देता हूँ, आप लोग uncomment करके चला ले ना, यह भी uncomment sorry comment out करूँगा, यहाँ से है program हमारा, अब देखो इस file को read किया रहा है sample 60.dxt को, इसमें सिर्फ my है, तो इसमें my name is harshita है, यह क्या हुआ, अब मैंने आप लोग को पिछले प्रोग्राम में बताया था कि आप जिस तरह से c in use करते हो अगर आपने white space डाल दी, तो जैसे कि आप लोग को अगर यही वाला जो program हमारा comment out हुआ है, यही को चला के दिखाऊ अगर मैं तो आप लोग देखो कि check out, okay sample 60.txt को close किया, check out my name is Harry भाई is good my name is Harry आया, देखा my name is Harry आया, काम करता हूँ मैं my name is कुछ और लिखता हूँ यहाँ ठीक है in fact, बिल्कुल सही हुआ, कुछ गरबढ़ नहीं हुई मुझे लगा कि कुछ गरबढ़ बढ़ नहीं देखो, मैंने यहाँ पर क्या किया यहाँ पर मानलो मैं शुबम लिखता हूँ यहाँ पर मानलो मैं शुबम सचदेवा लिखता हूँ मानलो, ठीक है, गलत लिखती शुबम की spelling कोई बात नहीं तो आप देखो, सिर्फ वो गलत spelling जो लिखती शुबम की हुआ यह एक स्पेस जब आ जाता है तब यह scene जो है उसको consider नहीं करता है उसी तरह यह भी scene की तरह भी behave करता है अगर आप चाहते हो कि यह consider करे तो आप क्या करोगे, एक get line function होता है हमारा उसका इस्तिमाल कर सकते हो जो कि मैं आप लोग को यहां पर बताया था आप लोग get line जो यह stream हो दे सकते हो इसको और कि string में लेना है वो आप डाल सकते हो तो जो मैं आप लोग को आप लोड़ी बता रखा है पिछले वीडियो में but this is how you can work with multiple files एक ही time पर और उसके बाद उसको आप close कर सकते हो तो अगर मुझे close करना हुगा तो मैं h in dot close कर दूँगा और इसको मैं आपर save कर लेता हूँ यहाँ पर program को तो मैं एक ही program में एक ही साथ देखो यहाँ पर name डाला हूँ Harry तो इसने क्या किया सबसे पहले my name is Harry किया मैं एक काम करता हूँ my name is Harry ना डालकर name is Harry डाल देता हूँ इससे वैसे कुछ भी कर सकते हो आप ऐसा कोई hard and fast rule नहीं है इसलिए डाल रहा हूँ ताकि मेरा program उसी ही साथ से behave करेगा तो जैसे मैं Shubham डालूँगा तो यहाँ पर मज़े Shubham के बाद space my आ गया Shubham का space my इसलिए आया क्योंकि मैंने यहाँ पर space नहीं दिये जो मैंने यहाँ पर लिखा नहीं है एक space दे दूँगा तो Shubham my name is आ जाएगा Shubham is my name डाल देता हूँ is my name ठीक है run कि enter your name Shubham Singh सिर्फ Shubham आया ठीक है और अगर मैं यहाँ पर डाल दूँगा Divya my name is the content of this file is Divya enter your name Divya तो यहाँ पर यह file में भी आ जाएगा Divya is my name ठीक है तो कहने का मतलब यह है कि एक ही file में मैंने सबसे पहले write किया और उसी से read कर लिया आप read और write भी कर सकते हो पहले file के content को read कर लो फिर same program में आप उसको write भी कर सकते हो तो यह काम आप एक program में कितनी भी बार कर सकते हो कितनी भी file के साथ कर सकते हो ठीक है लेकिन यह जो close function है यह काफी important है जो हमने यहाँ पर और यहाँ पर use किया I hope कि यह चीज clear हो गई होगी अब आप लोगो अगर आप लोगों ने C++ की playlist access नहीं करी है तो आप लोग यार करो C++ की playlist access और यार share मारो इस playlist को इसमें सबसे कम shares है यह playlist एक ऐसी playlist है इसमें जिसको बहुत कम लोग देख रहे हैं और इसमें shares likes का जो वह है बहुत कम है प्लीज अगर आप चाहते हो मैं इस तरह के अच्छे अच्छे वीडियोस बनाओं तो काफी topics हैं जो कि भी बचे हुए हैं तो प्लीज इसको share कर दो या तागी मेरा भी जो होसला रहता है वो बना रहता है इन वीडियोस को करने का मैं सारे वीडियोस C++ के जल्दी complete कर दूँगा बट प्लीज वीडियो को like और share जरू करना और उसी के साथ यार बहुत जल्दी 600k होने वाले हैं 99k हैं तो अगर आप लोग ने subscribe नहीं किया बहुत सारे लोग नहीं देखते हैं सब्सक्राइब करते हैं वीडियोस को तो आप लोग यार सब्सक्राइब कर दो इसको 600k अरवा दो जल्दी से देखते हैं यार कितना डाइम लगता है बट थैंक यू सो मच गाइस पो वाचिंग इस वीडियो और आवल सी यू नेक्स टाइम आप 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 आप